Hello, namaskar and welcome to Curiously Education. I hope you all are doing good, my dear friends. आज 9th जनवरी 2024 है। You watching editorials and articles analysis. दोस्तों, आज हमारे टेबल पर हैं चार इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। दो टॉपिक्स जो हैं वो काफी लंबे टॉपिक्स हैं, लेकिन बहुत सारी चीजें आपको इस पर्टिकुलर टॉपिक में जानने को मिलेगी। ये वाला जो है ना, ये चाइना के साथ जुड़ा हुआ एक टॉपिक है, राइट? कि चाइना की जो मिलिट्री है उसमें बहुत सारे फ्लोज नजर आ रहे हैं। तो क्या है ये फ्लोज, और भारत के लिए तो ये एक अच्छी खबर है। Then we have European Union जो है वो एक कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म लेकर आने की बात कर रहा है। तो ये क्या है, we are going to talk about that. And फिर जो बिल्किस बानो है उसका केस है, यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत ही सही डिसीजन लिया है। And then we have Bangladesh का जो इलेक्शन हुआ तो उसमें शेख हसीना जो है उनकी फिर से जीत हुई है, जो भारत के लिए एक अच्छी बात है, हम श्योर आप जानते हैं। आगे बढ़े उससे पहले dear friends, we have launched limitless leadership program. ये एक ऑनलाइन कोर्स है, स्टडी ग्लोज के मोबाइल ऐप पर ये अवेलेबल है। एज यू कैन सी, ये कोर्स जो है वो मैंने ही डिजाइन किया है। तो अगर आपको मेरे द्वारा बनाया गया कंटेंट जो है वो पसंद आता है, then I am sure you will love this particular program, right? Leadership एक ऐसी चीज है जिसके माध्यम से हम हमारे सारे सपनों को पूरा कर सकते हैं। यू विल फाइंड कि आज का जमाना जो है उसमें हम एक लीडरशिप डेफिसिट का जमाना है, राइट? वेर इस पर और ज्यादा डिस्कशन जो है वो आपको लिमिटलेस लीडरशिप प्रोग्राम में ही मिल जाएगी। डेमो वीडियोस आप चाहे तो it is available, check out Study Glows का mobile app. Dear friends, positive quote of the day, Robin Sharma कहते हैं, your excuses are nothing more than the lies your fears have sold you. हमारे ये जो बहाने हैं ना, एक्सक्यूजेस, फॉर एग्जाम्पल कि नहीं नहीं ये चीज मुझसे नहीं हो पाएगी, I am too weak for it. अभी तक मेरा अनुभव ये रहा है कि मैं अगर कोई चीज़ स्टार्ट करता हूँ तो फिर वो चीज़ मैं पूरी नहीं कर पाता हूँ। नहीं नहीं मेरे अंदर वो कॉम्पिटेंसी नहीं है, आई डोंट थिंक कि मैं उतना ज़्यादा डेडिकेटेड हूँ, आई डोंट थिंक I am consistent. ये सारे जो एक्सक्यूजेस जो हमारे दिमाग में चलते रहते हैं दोस्तों, they are not reality, they are just lies. ये सारी झूठी बातें हमारे फियर ने, हमारे जो अंदर का जो हमारा भय है, ये सारे अलग-अलग प्रकार के भयों ने मिलकर हमें अलग-अलग प्रकार के झूठ पिरोसे हैं। दैट्स इट। एक्सक्यूजेस जो हैं they are not real. You can change yourself whenever you want. ठीक है, तो चलिए अब बात करते हैं बांग्लादेश के बारे में, राइट? इंडिया और बांग्लादेश एक बहुत लंबी बॉर्डर शेयर करते हैं। आई एम श्योर आपको पता होगा कि 4100 किलोमीटर लंबी बॉर्डर हम बांग्लादेश के साथ शेयर करते हैं। दैट्स, दैट मेक्स बांग्लादेश की जो बॉर्डर है भारत के साथ वो सबसे लंबी लैंड बाउंड्री है। इतनी लंबी लैंड बाउंड्री हम पाकिस्तान के साथ या फिर चाइना के साथ भी शेयर नहीं करते हैं, राइट? तो ये तो हो गई कुछ बेसिक जीके वाली बात है।
प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना जो हैं उनकी पार्टी आवामी लीग की फिर से जीत हुई है बांग्लादेश में। जनरल इलेक्शन या फिर पार्लियामेंट्री इलेक्शंस हुए, राइट। और जो मेन ऑपोजिशन पार्टी है बीएनपी यानी कि बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी, अच्छा हुआ कि इस पर्टिकुलर पार्टी की जीत नहीं हुई क्योंकि ये जो बीएनपी है ये एंटी इंडिया है और ये जो शेख हसीना की पार्टी है दैट इज प्रो इंडिया। तो ये जो बीएनपी की लीडर हैं खालिदा जिया, तो वो अभी तो बीमार हैं, हाउस अरेस्ट में हैं क्योंकि उन पर करप्शन के केसेस चले, करप्शन के चार्जेस हैं। और उनके सपोर्टर्स का कहना यह है कि ये सारे चार्जेस, ये सारी चीजें जो हैं ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड हैं। और सबसे डेंजरस चीज जो हुई है वो ये है कि ये पार्लियामेंट्री इलेक्शन में ये बीएनपी जो मेन पार्टी है, ये पार्टी ने इस इलेक्शन में पार्ट नहीं लिया है। As you can read here, right, the Bangladesh Nationalist Party BNP decided to stay away from the polls. ये डेंजरस क्यों है, we are going to talk about that as well. अब ये जो पार्टी है बीएनपी, उसकी डिमांड ये थी कि सरकार एक न्यूट्रल अथॉरिटी को पोल्स को देखने के लिए, जैसे हमारे देश में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है तो वैसे एक न्यूट्रल अथॉरिटी को अपॉइंट करें ताकि ये पोल्स को देखा जाए। लेकिन गवर्नमेंट ने कहा भाई आप जो डिमांड कर रहे हैं ये नहीं है कि हमारी जो गवर्नमेंट की सिस्टम है बांग्लादेश की, तो वहां पर ऐसी न्यूट्रल अथॉरिटी ऑलरेडी है, तो we don't need any other neutral authority. तो इस प्रकार की चीजें जो रिक्वेस्ट थी तो इसको रिजेक्ट कर दिया। अब ये जो खालिदा जिया है उनकी पार्टी ने ये इल्जाम लगाया है आवामी लीग पर कि ये डमो, डमी ऑपोजिशन कैंडिडेट्स उन्होंने बनाए, बीस हजार जितने बीएनपी मेंबर्स जो हैं उनको अरेस्ट किया गया। देखिए बांग्लादेश में इलेक्शन करवाना जो है इट्स नॉट दैट ईजी, वहां पर इलेक्शन के दौरान वायोलेंस देखने को मिलता ही है। अब जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया ना कि this is going to be bit dangerous, क्योंकि सबसे बड़ी सबसे प्रोमिनेंट जो पार्टी है ऑपोजिशन की बीएनपी, उसने इलेक्शन में पार्ट नहीं लिया, तो why it is dangerous? The thing is कि देखिए जो पोल्स हैं, जो इलेक्शन हुए, तो इसमें वोटर का टर्नआउट जो है दैट इज दस फोर्टी परसेंट। ट्वेंटी एटीन में जब इलेक्शन हुए थे तो एटी परसेंट टर्नआउट रहा, और इस बार एज यू कैन इमेजिन कि जो लोग वोट दे सकते हैं, एलिजिबल वोटर्स जो हैं, तो उनमें से सिर्फ फोर्टी परसेंट लोगों ने ही वोट दिया है। इसका मतलब यह है कि इलेक्शंस पर या तो लोगों को भरोसा नहीं है, नंबर वन। नंबर टू, ये चीज हो सकती है कि वायोलेंस की वजह से लोग जो है वो अपना वोट देने के लिए नहीं गए। नंबर थ्री इज कि लोगों को पॉलिटिकल पार्टीज और ये सारी चीजों पर उतना ज्यादा भरोसा नहीं है, थिंग्स, राइट। तो बेसिकली यू कैन से कि जो ये फोर्थ कॉन्जिक्यूटिव टर्म स्टार्ट हुई है शेख हसीना मैडम की, वो ऑलरेडी तीन बार बांग्लादेश के प्राइम मिनिस्टर बन चुके हैं। This is her fourth time, right. तो ये जो फोर्थ टर्म है उनकी, ये ऑलरेडी जब स्टार्ट हो रही है तो शी स्टार्टिंग और you know she she has entered as a prime minister into a very troubled political landscape. अभी बांग्लादेश का जो पॉलिटिकल लैंडस्केप है ये डीपली ट्रबल्ड है कि बहुत बड़ी पार्टी पार्ट नहीं ले रही, तो यू कैन अंडरस्टैंड कि आने वाले पांच साल जो है they are not going to be that easy. अब जो मैडम है हसीना जी, तो उनकी लेगेसी ये है कि जब से उन्होंने चार्ज संभाला है तो बांग्लादेश में इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट, इकोनॉमिक सक्सेस, पॉवर्टी, गरीबी कम हुई है, एनर्जी के प्रोजेक्ट्स काफ़ी ज़्यादा बढ़े हैं, राइट। इसी के साथ जो मिलिटेंसी है, तो मिलिटेंसी को बहुत ही फर्म हैंड से उन्होंने हैंडल किया है। लेकिन कोविड के बाद इन्फ्लेशन जो है वो बढ़ चुका है। कोविड के बाद ये उनका जो कपड़ों का बिजनेस है, Bangladesh is very famous for this garment industry, तो इस पर भी थोड़ी एक इंपैक्ट जो है वो देखने को मिली है। बांग्लादेश की करेंसी है टाका, राइट, और जो कैपिटल है दैट इज ढाका। तो ये जो टाका है, तो टाका हैज डेप्रिशिएटेड 40% यूएस डॉलर के सामने 40% डेप्रिशिएट हुआ है। और बांग्लादेश जो है इसको नेगोशिएट करनी पड़ी अपनी लोन्स वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ और एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ। तो things are bit shaky at present, right. दूसरी एक चीज, एक जुबो लीग है। ये जुबो लीग जो है it's a youth wing, political party जो है रूलिंग पार्टी, तो उसकी एक यूथ विंग है। और ये जब वायलेंट अटैक्स करती है तो इन पर कोई केस या फिर ऐसी चीजें नहीं होती है, सरकार का प्रोटेक्शन मिल जाता है। तो ये भी ऐसी चीजें हैं जो आने वाले समय में ट्रबल क्रिएट कर सकती है। दूसरी चीज, यूएसए को एक लंबे समय से बांग्लादेश से प्रॉब्लम है। I am sure आपने वो वीडियो देखा होगा, मैंने एक अलग से वीडियो बनाया था, ये शेख हसीना जी वापस जीत कर आए, ये भारत के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो में मैंने सारी चीजें एक्सप्लेन की थी कि कैसे ब्रिटेन और यूएसए के साथ एक प्रकार का हिस्टोरिक इश्यू है, 1971 से ये चला रहा है। तो यूएसए जो है वो बार बार बांग्लादेश पर प्रेशर क्रिएट करता है। बांग्लादेश ने बहुत ही स्किलफुली इंडिया और चाइना के साथ अपना बैलेंस रखा है। You will be surprised to know कि इतना गहरा मित्र होने के बावजूद भी बांग्लादेश जो है उसने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव में पार्ट लिया। चाइना का इन्वेस्टमेंट बहुत बड़ी मात्रा में बांग्लादेश में पहुंचा है। लेकिन बांग्लादेश जो है इट इज वेरी क्लियर, उनको पता है कि जब चाइना से पैसे आते हैं तो चाइना की टर्म्स एंड कंडीशन साथ में आती है, राइट। और जब भारत से पैसे मिलते हैं तो भारत पहले पैसा देगा और कहेगा कि भाई आप सोच लीजिए आपको क्या करना है, और चाइना जो है वो ऐसा नहीं करता। तो ये एक डिफरेंस है। बट देखिए, वी कैनॉट स्टॉप बांग्लादेश के, आप उनके साथ बिजनेस मत कीजिए, आप उनका इन्वेस्टमेंट, क्योंकि we are also doing billions of dollars का, हंड्रेड बिलियन डॉलर का व्यापार तो हम चाइना के साथ करते हैं, तो हमारा कोई अधिकार नहीं है कि हम उनको रोकें, राइट। और अच्छी बात यह है कि जो हसीना जी हैं तो उनकी सरकार ने हमेशा एंटी इंडिया एलिमेंट्स जो हैं उनको पकड़ पकड़ कर जेल में डाल दिया है और भारत को भी सौंप दिया है। अभी म्यांमार में जो इश्यू चल रहा है इसको लेकर भी हमें बांग्लादेश के साथ कोऑपरेट करके आगे बढ़ना पड़ेगा। एक चीज है जो मैडम जी को सोचनी पड़ेगी, एंड दैट इज के डेमोक्रेसी जो है वो अगर उनको और ज्यादा मैच्योर करनी है बांग्लादेश में तो उसके लिए it is very very important कि जो अलग अलग विचारधारा है वहां पर जो है, खास करके वेरा से अलग पार्टीज, देखिए रेडिकल पार्टीज और रेडिकल विचारधारा वाली पार्टीज जो है उनको तो कोई अधिकार है ही नहीं, राइट। लेकिन जो लोग बांग्लादेश के हित के बारे में सोच रहे हैं तो ऐसे लोगों को उनको साथ में लेकर चलना पड़ेगा। आई वुड से कि सबका साथ सबका विकास वाली जो एक प्रकार की पॉलिसी है वो उन पर जोर दिया जा सकता है। अभी बांग्लादेश में ये एक थोड़ी चीज जो है वो मिसिंग है। Let's talk about Bilkis Bano case. Supreme Court rightly cancels remission of convicts. ये एक बहुत ही दुखद दुर्घटना हुई थी 2002 का जो रायोट्स हुआ उस समय पर। I was in Baroda. Baroda is a, I am sure you know, Vadodara या फिर बड़ौदा, ये दोनों सेम सिटी के नाम है। तो At that point of time I was 2002 में I was in Baroda and I still remember कि वहाँ से वापस घर आना जो है it was very difficult for me क्योंकि I used to study there, right? और I used to live in PG, paying guest में I used to live there. तो मैं I was a kid, so ये पता नहीं था कि ऐसा नहीं करना चाहिए. But anyways, I came back somehow, reached home, लेकिन उस समय पर सारी चीज़ें जो है वो बंद हुआ करती थी. एंड I still remember ये 2002 के रायोट्स, राइट? सारे गुजरात में ये रायोट्स नहीं हुए थे. फॉर एग्जाम्पल जो हमारा सौराष्ट्र वाला रीजन है यहाँ पर कुछ नहीं था, लेकिन अहमदाबाद, वडोदरा, ये सारी जगहों पर ये चीज़ जो है वो काफ़ी ज़्यादा सीवियर हुई थी। तो 2002 में ये बिल्किस जो हैं, she was pregnant और इनका गैंग रेप किया गया, इनके परिवार के सात लोगों को मार दिया गया, राइट? और फिर एक केस चला। एक केस में ऐसा हुआ कि जो 11 लोग थे तो उनको कन्विक्ट किया गया। अब गुजरात की सरकार ने ये जो 11 लोग हैं उनको रेमिशन दे दिया था। रेमिशन का मतलब यह है कि उनकी सजा जो है वो बंद कर दी थी, खत्म कर दी थी। सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत ही अच्छा डिसीजन लिया है, जो एक हॉरिबल रॉन्ग गुजरात गवर्नमेंट ने किया उसको करेक्ट करने का काम सुप्रीम कोर्ट ने किया है। सुप्रीम कोर्ट ने गुजरात गवर्नमेंट का जो डिसीजन है उसको कैंसिल कर दिया है। इंडिपेंडेंस डे का वो दिन था 2022 का, जब ये लोग जो हैं, ये 11 कन्विक्ट्स जो हैं तो उनको मीन्स ये जो जेल है उनमें से उनको रिहा किया गया, which is very very unfortunate thing. Rape, murder, riots, इस प्रकार की चीजों में इन्वॉल्व लोगों को गुजरात की सरकार ने छोड़ दिया। 1992 की जो रेमिशन की पॉलिसी है गुजरात ने उसको फॉलो किया, लेकिन ये कन्विक्शन हुआ था 2008 में, गुजरात ने इसको 1992 की रेमिशन पॉलिसी के तहत छोड़ दिया। कब छोड़ा है? दिसंबर 2020, सॉरी not दिसंबर, इंडिपेंडेंस डे के दिन पर 2022 में। लेकिन 2014 की पॉलिसी क्या कहती है कि जो भी रेप और मर्डर कन्विक्ट्स हैं उनको आप छोड़ नहीं सकते, लेकिन उसके बावजूद भी सरकार ने उनको छोड़ दिया। This is clear breach of rule of law. और स्टेट गवर्नमेंट जो है यहां पर जो डिसीजन लिया है ये बहुत ही गलत डिसीजन है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आपने अपने पावर्स का एब्यूज किया है, दुरुपयोग किया है। गुजरात गवर्नमेंट के साथ साथ this is a matter of concern for central government as well. ये एक शर्म की बात है कि सेंट्रल गवर्नमेंट और गुजरात गवर्नमेंट ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये चीज अलाउ की और गुजरात गवर्नमेंट ने इस प्रकार की कोई चीज की। अच्छा है कि सुप्रीम कोर्ट है, हाई कोर्ट्स हैं जो एक कड़क स्टैंड लेती है। अक्टूबर 2022 में ये जो गुजरात की सरकार है उसने तीन बड़े रीजंस दिए कि इन लोगों को क्यों छोड़ देना चाहिए। नंबर वन, कि इन लोगों ने 14 साल या फिर उससे ज्यादा का वक्त जो है वो जेल में बिता चुके हैं ये लोग। दूसरी, कि ये इनका कंडक्ट जो है वो काफी अच्छा है। एंड तीसरा, the centre had conveyed its concurrence approval. Central government ने भी यही कहा है कि भाई इनको अगर प्रीमैच्योरली छोड़ दिया जाए तो कोई बात नहीं है। तो ये तीन बड़े रीजंस अक्टूबर 2022 में गुजरात की सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को दिए थे, राइट। और सीबीआई ने भी ये कहा था कि भाई इनको छोड़ना नहीं चाहिए, इनके ऊपर ग्रे, हीनियस, ग्रेव और सीरियस केस चल रहा है, मीन्स ये सीरियस इल्जाम है इन पर, और ये दिस, ये, ये लोगों, ये जो लोग हैं ये they are convicted, ऐसा नहीं ये केस चल रहा है, इनको मीन्स, मीन्स दिस इज प्रूवन कि भाई ये लोग इसमें शामिल थे तो इनको छोड़ना नहीं चाहिए। और सबसे शर्म की बात जो है वो ये है कि जब ये लोग जेल में से छूट रहे थे, गोधरा की सब जेल में से जब ये बाहर निकल रहे थे, तो बहुत सारे लोग जो हैं वो इनको फूलों की माला पहनाकर इनका स्वागत कर रहे थे। This is a matter of, this is really not acceptable, ऐसा बिल्कुल होना ही नहीं चाहिए, राइट। और देखिए, वी डू अंडरस्टैंड कि रायोट्स के समय पर लोग जो हैं वो अपने सबसे मींस ह्यूमन बींग्स की बात करें तो रायोट्स के समय पे सबसे आप समझ लीजिए कि जो डार्क है, सबसे नेगेटिव चेहरा जो है लोगों का हमें देखने को मिलता है, इंसानों का देखने को मिलता है। ऊपर ऊपर के कपड़े और इन सारी चीजों से हमें कोई एक कम्युनिटी, दो कम्युनिटी के लोग एक दूसरे के साथ लड़ रहे हैं ऐसा देखने को मिलेगा, लेकिन eventually we all are human beings to be means anyways you know ये सारी बेसिक चीजें आप जानते हैं तो उस पर मैं नहीं जा रहा हूं। What I am trying to tell you here is that कि किसी ने रेप किया है, भले ही उसने सजा काट दी हो, राइट। देखिए, अगर उसने पूरी अपनी सजा कर ली है तो टेक्निकली स्पीकिंग उसने अब वो एक नए जीवन में, लाइफ में एंटर कर सकता है। उसको एंटर, एंट्री हमें देनी भी चाहिए। कोई किसी ने मर्डर किया, किसी ने रेप किया, किसी ने जो भी अपनी सजा है, अगर प्रॉपर सजा काट कर वो बाहर निकला है तो उस व्यक्ति को फिर से अपना जीवन स्टार्ट करने का एक मौका देना चाहिए। ये किताबों में और जनरली ये सारी चीजें हम अच्छी अच्छी बातें करें तो लगता है कि नहीं ये सारी चीजें होनी चाहिए, लेकिन भारत में अभी वो वक्त नहीं आया है, राइट। बहुत सारे ऐसे बड़े बड़े नाम हैं जो जेल में हैं, फिर वो कुछ समय के बाद फरलो पे आ जाते हैं, पेरोल पे आ जाते हैं, बाहर आते जाते रहते हैं। तो जेल तो एक ऐसी जगह हो चुकी है कि जहां पर जाकर ये क्रिमिनल्स जो है उनका नेटवर्क और ज्यादा स्ट्रांग हो जाता है। और यहां पर जब ये बाहर निकल रहे हैं तो इनको ऐसे ढोल वोल लेकर और यू नो फूलों से उनको स्वागत किया जा रहा है। क्या ये कोई मीन्स बड़ा मिशन खत्म करके आए हैं? ऑफ कोर्स नॉट। शर्म की बात होनी चाहिए। और जितने भी लोग उनको रिसीव करने के लिए गए थे, जो भी पार्टी के लोग थे, चाहे बीजेपी हो, आरएसएस हो, वीएचपी हो, इट डजंट मैटर, जो भी हो, तो this is not you know what signal, ये किस प्रकार का सिग्नल जो है वो समाज में हम दे रहे हैं। एक तरफ हम सनातन धर्म की बात करते हैं और दूसरी तरफ इस प्रकार की चीजें हम करेंगे तो या तो हमें सनातन की बात बंद कर देनी चाहिए या तो फिर हमें इस प्रकार की चीजें जो है वो बंद कर देनी चाहिए। ये सोचना जो है वो उन सारे लोगों के लिए और सारी पार्टीज को ये चीज सोचने की जरूरत रहेगी कि ये पैराडॉक्स जो है ये लोग हम देख सकते हैं। It's not like we are blind, isn't it? Now let's talk about purge in China's military exposes systemic flaws. Many of the sacked officers worked in rocket force, which oversees the delivery of China's nuclear weapons. China की जो पार्लियामेंट है, it's a sort of rubber stamp parliament, right? NPC, जिसको नेशनल पीपल्स कांग्रेस कहा जाता है। तो ये एनपीसी ने नौ पीएलए के जनरल्स जो हैं उनको नेशनल लेजिस्लेचर में से हटा दिया बिकॉज ऑफ करप्शन के चार्जेस इन पर लगे। ये सारे बड़े बड़े नाम हैं चाइना में। अगर किसी कोई चाइना के करंट अफेयर से कोई अगर थोड़ा बहुत अप टू डेट है, मीन्स चाइना में रहने वाला व्यक्ति, राइट, तो उनके लिए ये बड़े नाम हैं।
तो ये नौ लोगों को निकाला गया और इसमें पांच जो हैं ये फॉर्मर कमांडर्स हैं, वाइस कमांडर्स हैं पीएलए रॉकेट फोर्स के, कुछ एयरफोर्स के फॉर्मर चीफ हैं, एक एक जो है वो एयरफोर्स के फॉर्मर चीफ है, नेवी के कमांडर जो साउथ चाइना सी वाला रीजन जो है वो जिनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी में हुआ करता था, तो उनको भी निकाला गया। तो इतने बड़े बड़े लोग, एक वू वेनशेंग नाम के व्यक्ति है, ये China aerospace science and technology corporation के चेयरमैन, दूसरे हैं चेयरमैन ऑफ नारिंको ग्रुप ये लियू शिक्वान, इनको भी हटाया गया है, इनको भी दरवाजा दिखाया गया है कि आप भी निकलो। और ये कंपनीज जो है ये मिलिट्री के बड़े बड़े इक्विपमेंट्स बनाने वाली कंपनीज है, तो इनके चेयरमैन को, इनके हेड्स को निकाला गया है। करप्शन और इस प्रकार की चीजें इन पर ये इल्जाम जो है वो लगाए गए हैं। डिफेंस मिनिस्टर अगस्त में निकाले गए, उसके बाद दूसरे डिफेंस मिनिस्टर आए, उनको भी अक्टूबर में निकाला गया, राइट। और फिर एक जो फॉरेन मिनिस्टर थे तो उन पर यह इल्जाम लगा जुलाई में कि वो अपनी एक जो गर्लफ्रेंड है वो एक्स मैरिटल अफेयर में कुछ शामिल थे ये, और वो अपनी गर्लफ्रेंड को सारी इंटेलिजेंस और ये सारी चीज़ें जो हैं वो प्रोवाइड करते थे, तो इस प्रकार का इल्ज़ाम उन पर लगाया गया है। फिर एक दूसरे इंसान जो मीन्स प्रेसिडेंट शी जिनपिंग के बहुत ही खास एक जैन डोंग जून, इनको फिर उनकी जगह पर डिफेंस मिनिस्ट्री के जो कारोबार है वो दिया गया है। और जो फॉरेन मिनिस्ट्री की बात करें तो फॉरेन मिनिस्ट्री में क्या है कि हमारे यहाँ पर foreign minister is the highest position, right. वहां पर एक दूसरी एक सिस्टम है चाइना में, तो उनके जो हाईएस्ट थे तो उनको फिर ये ये काम जो है फॉरेन मिनिस्ट्री का एडिशनल का काम जो है वो फिर दिया गया। तो इस प्रकार की चीजें यहां वहां पर चल रही हैं। अब ये बड़े बड़े जो लोग हैं या फिर I would say बड़े बड़े लोग जो हैं, तो ये प्रोक्योरमेंट का काम करते थे। प्रोक्योरमेंट यानी कि सामान को खरीदना, और करप्शन के चार्जेस लगे हैं, तो कहीं ना कहीं ये नजर आता है कि सिस्टमेटिक डेफिशिएंसीज हैं चाइना में, राइट। और जो रॉकेट फोर्स है, जो चाइना के न्यूक्लियर वेपन्स को हैंडल करने वाली जो फोर्स है, तो उनके बड़े बड़े ऑफिसर्स को निकाला गया है। दिस इटसेल्फ इंडिकेट्स कि चाइना की जो मिलिट्री है उसका जो स्ट्रक्चर है उसमें बड़ी बड़ी वीकनेसेस है। जिन स्टूडेंट्स ने लिमिटलेस लीडरशिप लेक्चर टेन को देखा है, you know I told you कि जैसा यूएसएसआर का हुआ वैसा ही एक दिन चाइना का भी होगा। उसके पीछे रीजन क्या है? उसके पीछे रीजन है उनका पिरामिड लाइक स्ट्रक्चर। याद है ना, हमने ये चीज को डिस्कस किया था। तो देखिए यहां पर ऐसी ही चीज है, ऊपर ऊपर से हमें लग रहा है it's very strong and very this and that, लेकिन अंदर से देखेंगे तो आप देखिए बड़े बड़े लोगों को निकाला जा रहा है, बड़े बड़े नाम। और एक समय पर ये सारे लोग जो हैं ये शी जिनपिंग के खास थे। शी जिनपिंग ने ही इन सभी को अलग अलग पोजीशन पर बैठाया है। तो ये रिक्रूटमेंट की पॉलिसी या फिर रिक्रूटमेंट की प्रोसेस अगर सही नहीं है तो इसमें पार्शियली रिस्पॉन्सिबल शी जिनपिंग भी है। ऐसा नहीं है कि वो यहां पर क्लीन है।
रिपोर्ट यह कहता है टोटल 120 हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स, जिसमें 58 जनरल्स हैं, तो इनके ऊपर 2023 तक ये प्रोसिक्यूशन चला है, prosecuted, they are in fact prosecuted. और ट्वेंटियथ पार्टी की जो मीटिंग रही अक्टूबर 2022 में, इसमें शी जिनपिंग ने कहा कि corruption is the biggest cancer. वैसे उनके लेवल तक करप्शन जो है वो चलता है, लेकिन कोई नीचे के लेवल पर करप्शन करे तो that is a big no no. सारा पैसा जो है वो सेंट्रल लेवल पर आना चाहिए, नीचे वाले जो लोग हैं वो पैसे नहीं खा सकते। हमारे यहाँ पर थोड़ी अलग सिस्टम है, ऊपर शायद सीएम पीएम पैसे ना खाएं, लेकिन नीचे एक बहुत लेवल तक जो पैसे हैं वो अलग अलग लेवल पर खाए जाते हैं। बट एनीवेज वो चीज़ों में जाएंगे तो फिर we will not be able to focus on this thing. तो चाइनीज गवर्नमेंट जो है ये ये जिस प्रकार का एक पर्ज वहां पर चला है, ये क्लियरली दिखा रहा है कि वहां पर बहुत इश्यूज चल रहे हैं और कंट्रोल नहीं है, राइट। इंस्टीट्यूशनल कंट्रोल जो होना चाहिए किसी भी प्रकार का कंट्रोल नहीं है। लेजिस्लेचर जो है वो चेक नहीं कर सकता कि आप क्या खरीदी कर रहे हैं, तो आप कुछ भी खरीदना चाहते हैं आप खरीद सकते हैं, राइट। तो इस प्रकार की इत, इतनी छूट जो है वो चाइना की मिलिट्री को दी गई, उनके हेड्स के पास होती है। जुडिशियरी में भी जो मेंबर्स हैं वो पार्टी के ही मेंबर्स हैं, मीडिया में भी पार्टी के ही मेंबर हैं, तो जो शी जिनपिंग कहेंगे वही चीजें आपको करनी है। तो ये सिचुएशन है चाइना की। अब यूएसए के साथ कंपैरिजन किया जाता है ना कि यूएसए के पास इतनी वॉरशिप्स है तो चाइना के पास इतनी वॉरशिप्स है। देखिए आपके पास कितने हथियार हैं वो उतना ज्यादा मैटर नहीं करते। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज कि क्या आप उतने प्रोफिशिएंट हैं उन हथियारों को यूज करने में। तो यहां पर it's like this reminds me of 300 film, 300 लोग थे लेकिन सब फिल्म फिक्शन की स्टोरी है, लेकिन यू नो द आउटकम। वैसे यूएसए के पास तो क्वांटिटी और भी ज्यादा है, तो यूएसए आज भी उतना ही स्ट्रांग है। क्वांटिटी वाइज आप शायद यूएसए के आगे निकल जाए, लेकिन यूएसए का जो अनुभव है ना युद्ध लड़ने का, उसको आप बीट नहीं कर सकते। और ऊपर से आपके वहां पर तो इस प्रकार के इश्यूज चल रहे हैं, आपकी आर्मी जो है उसमें भी यूनिटी नहीं है, तो फिर आप क्या ये सारे इश्यूज मीन्स हैंडल करेंगे। और बहुत सारे इकोनॉमिकल चैलेंजेस भी चल रहे हैं, एज यू नो के जो रियल्टी सेक्टर है, रियल एस्टेट सेक्टर, तो वो काफी ज्यादा इश्यूज में चल रहा है। तो चाइना की इकोनॉमी भी अभी, क्योंकि लगभग लगभग चार सालों तक चाइना जो है वो लॉकडाउन वाली सिचुएशन में था, तो अभी शी जिनपिंग थोड़ा सॉफ्ट हुए हैं यूएसए के सामने, क्योंकि उनको पता है कि अभी भी वो वक्त नहीं आया है। क्वांटिटी वाइज चीजें हैं, लेकिन क्वालिटी वाइज अभी भी वो या फिर उनकी आर्मी जो है that is weak, right. Understanding the EU's carbon border tax. EU जो है यूरोपियन यूनियन, ये एक सीबीएएम लेकर आना आ रहा है, कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म इसको कहते हैं, राइट। अब इसके दो फेजेस हैं। पहला फेज जो है वो फर्स्ट अक्टूबर 2023 से स्टार्ट हो गया है। तो इसमें क्या है कि अगर हम कोई प्रोडक्ट्स जो हैं वो यूरोपियन यूनियन को बेच रहे हैं, राइट, हम यूरोपियन यूनियन का पार्ट नहीं है, तो अगर हम हमारे यहां से लेट्स से स्टील आपने भेजा, दूसरी चीजें भेजी, तो आपको ये सर्टिफिकेट्स ऐड करने पड़ेंगे, आपको उनको बताना पड़ेगा कि ये पूरी प्रोसेस में कितना कार्बन एमिट हुआ है।
ईयू का यह टारगेट है कि 2030 तक वो 55 परसेंट ग्रीन हाउस हाउस गैसेस जो है उनको कम करना चाहता है। और यूरोपियन यूनियन का कहना यह है कि भाई हमारी कंपनीज जो हैं वो बहुत ज्यादा एनवायरमेंट फ्रेंडली स्टेप्स उठा रही है, तो इसकी वजह से हमारे एक्सपेंसेस बढ़ जाते हैं। तो अगर हम इस प्रकार के टैक्स को नहीं लगाएंगे, सीबी सीबीएम जैसी चीजें लेकर नहीं आएंगे, तो दूसरे देश जो हैं वो अपने कार्बन रिडक्शन के इनिशिएटिव नहीं लेते हैं और चीजें उनके लिए सस्ती हो जाती है पैदा करना। और हमारे यहाँ पर हम बहुत ही कम कार्बन से चीजों को अगर पैदा करेंगे तो हमारी हमारी इंडस्ट्री जो है ये इसकी कॉम्पिटिटिवनेस चली जाएगी। तो we need to impose this thing. अब ये सीबीएएम जो है इसका पूरा मॉडल जो है ये एमिशन ट्रेडिंग सिस्टम पर ही है। आपको इंसेंटिव्स दिए जाते हैं कि आप एमिशंस जो है वो कम करें। बहुत एनर्जी इंटेंसिव जो इंडस्ट्रीज है तो उनको अलाउंसेस दिए जाते हैं और आप जितना स्टेप्स उठाएंगे, जितने स्टेप्स उठाएंगे उस हिसाब से आपको अलाउंस और ये सारी चीजें दी जाएगी। आपको पॉइंट्स मिलेंगे, यू कैन कलेक्ट पॉइंट्स, और ये पॉइंट्स जो है वो फिर आप किसी कंपनी को बेच भी सकते हैं और आपको उसके बदले में पैसे मिलेंगे, राइट। ये तो हुआ पहला फेज। पहले फेज में क्या है कि आपको सिर्फ बताना है कि आप क्या क्या कितना कार्बन एमिट करते हैं। फर्स्ट जनवरी 2026 से ये प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन में आ जाएगा। तो क्या होगा कि तब तक यूरोप जो है वो सारे देशों का डेटा कलेक्ट करेगा और फिर फर्स्ट जनवरी से वो फिर टैक्स लगाना स्टार्ट कर देगा। ये सीबीएएम जो है वो लगाना स्टार्ट कर देगा। तो भारत जैसे देश जो है उनका कहना यह है कि भाई ये जो आप सिस्टम लगा रहे हैं दिस इज नॉट राइट. भारत ने तो इसको चैलेंज भी किया है। भारत का खुद का कार्बन क्रेडिट ट्रेडिंग सिस्टम है। ये हमारे यहाँ पर हम ये चीज करना चाहते हैं कि हम कार्बन क्रेडिट जो है उसको ट्रेड कर सके कि भाई अगर आपने कार्बन रिडक्शन किया है तो आपको एक्स्ट्रा पॉइंट मिलेंगे, तो ये पॉइंट्स जो है वो बेच आप किसी दूसरे इंडस्ट्री को बेच पाएंगे, तो फिर आपको वो पैसे मिलेंगे, then you will invest more. तो इस प्रकार से we can you know barter system चलेगी, like you can give carbon credit, बदले में आपको पैसे मिलेंगे। और इसका लक्ष्य यही है कि ऑफकोर्स क्लाइमेट चेंज जो है इसको कॉम्बैट करना, दैट्स द मेन लक्ष्य ऑफ दिस होल सिस्टम। और ग्रीन क्रेडिट और ये सारी चीजें हैं, ये पुरानी चीजें हैं तो I am not going into it, directly topic पर आता हूं मैं। मींस द मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें जो है उसको फॉलो करते हैं। द थिंग इज कि डब्ल्यूटीओ में भारत ने ये सीबीएएम जो है उसको ऑलरेडी चैलेंज किया है और भारत और यूरोपियन यूनियन के बीच में जो डिस्कशंस चल रही है ना, तो इसमें भारत को इस चीज को कवर करने की जरूरत है। भारत को कहना चाहिए कि देखिए या तो आप ऐसा करें कि पेरिस एग्रीमेंट के तहत, प्रिंसिपल के तहत आप इनको फॉलो कीजिए नंबर वन, या फिर दूसरी चीज आप ऐसा कर सकते हैं कि जो पैसे हम पे करेंगे तो आप वो पैसे हमें ग्रीन टेक में इन्वेस्टमेंट के लिए वापस भारत को दे दे। ऐसी कोई सिस्टम कर रहे हैं देन वी आर हैप्पी, वरना फिर हमारी कोर इंडस्ट्री जो है, कोर सेक्टर है वो प्रभावित हो गया, दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल. यूके जो है वो ट्वेंटी, अब यूके ईयू का पार्ट नहीं है, लेकिन यूके जो है वो 2027 में सीबीएएम जो है वो लेकर आ रहा है, राइट। तो भारत को अभी से यूके के साथ भी यही डिस्कशन जो है वो कर लेने की जरूरत है। हमें भी हमारी इंडस्ट्रीज जो है उनके हित के बारे में सोचना पड़ेगा और डेवलपिंग देशों को थोड़ी यहाँ पर छूट भी मिलनी चाहिए। तो ये सारी चीजों पर भारत को एक जोर देना पड़ेगा, वरना ये लोग जो हैं वो इजीली हैंडल आप इनको नहीं कर सकते। They are very smart, you know. So that's basically everything in today's discussion, dear friends. Uh, thank you very much for your love and support. God bless you all. Jai Hind.